तो दोस्तों आपने अपना voter ID card online apply किया है, लेकिन दोस्तों अभी तक आपको नहीं पता है कि आपका Voter Id Card कहां तक पहुंचा है, उनका स्टेटस क्या है, बना है या रिजेक्ट हुआ है। तो दोस्तों मैं आपको यहां पर पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि आपका Voter Id Card का पूरा स्टेटस क्या है, आपने जब अप्लाई किया उसके बाद उनका प्रोसेस कहाँ तक पहुँचा है, पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ दोस्तों। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप पहली बार मेरी चैनल को देख रहे हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें। चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले कोई भी एक ब्राउज़र में गूगल को ओपन कर लेना है। यहाँ पर हमें सर्च करना है voter service portal. पहली ही लिंक यहाँ पर मिल जाएगी voter service portal, इसके ऊपर क्लिक करना है दोस्तों। आप सीधा लॉगिन पेज पर आ जाओगे। अगर नहीं आते तो यहाँ पर आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो इस पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर दोस्तों अभी हमें लॉगिन कर लेना है। जो आपने Voter Id Card Apply किया तब आपने जो मोबाइल नंबर यूज़ किया था, ईमेल आईडी यूज़ किया था, उनसे लॉगिन करना है। मोबाइल नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है, कैप्चा यहाँ पर फिलअप कर देना है, रिक्वेस्ट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जो मोबाइल नंबर आपने डाला था उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी डालना है, वेरीफाई एंड लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन हो चुके हैं दोस्तों। अभी हमें वोटर को ट्रैक करना है। तो ट्रैक कैसे करना है, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस वाले ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों यहाँ पर दो चीज़ें पूछ रहा है। तो पहला है रेफरेंस नंबर दोस्तों। तो रेफरेंस नंबर कब कहाँ से आपको मिलेगा, जब भी आपने अप्लाई किया होगा तब आपके मोबाइल पर एक एसएमएस आया होगा रेफरेंस नंबर का, और एक पीडीएफ भी जनरेट हुआ होगा इस तरीके का। अगर आपने ये पीडीएफ डाउनलोड किया है तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा दोस्तों। अगर नहीं किया है तो रेफरेंस नंबर आपके मोबाइल में एसएमएस में होगा दोस्तों, तो आपको वहाँ से ले लेना है, ठीक है। तो मेरे पास है ऑलरेडी रेफरेंस नंबर, हम यहाँ पर रेफरेंस नंबर फिलअप करेंगे, यहाँ पर स्टेट सिलेक्ट करेंगे, सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपकी डिटेल्स आ जाएगी यहाँ पर सारी। उसके बाद लास्ट में जो एरो है इसके ऊपर क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हो, यहाँ पर जहाँ पर भी आपका जो प्रोसेस है पहुँचा है आपको शो होगा दोस्तों। तो देखो यहाँ पर जो वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है, एपिक आईडी जनरेट भी हो चुका है दोस्तों, और एपिक नंबर भी आ चुका है। लेकिन आपके केस में कोई अदर यहाँ पर भी हो सकता है दोस्तों। तो यहाँ पर अप्रूव होने के बाद आपका जो एपिक आईडी है वो जनरेट हो जाएगा। उसके बाद आपका प्रिंट होगा, प्रिंट में जाकर आपको बाय पोस्ट मिलेगा दोस्तों, ठीक है। जैसे ही प्रिंट हो जाता है तो यहाँ पर देखो Voter Id Card नंबर हमारे पास आ चुका है। तो दोस्तों अभी क्या करना है, अभी हमें Voter Id Card को डाउनलोड करना है, क्योंकि हमारा Voter Id Card जनरेट हो चुका है, तो हम डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। डाउनलोड कैसे करना है, तो यहाँ पर Voter Id Card नंबर को कॉपी कर लेना है या फिर सेव कर देना है कहीं भी। डाउनलोड इपिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अभी दोस्तों यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलेगा एंटर इपिक नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर हमें अपना जो Voter Id Card नंबर हमें मिला था वो यहाँ पर हमें डाल देना है, या फिर रेफरेंस नंबर भी आप यूज़ कर सकते हो दोस्तों। उसके बाद जो स्टेट नेम है फिर से यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है, सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, आपकी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी दोस्तों। और नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सेंड ओटीपी का, ओटीपी वेरिफिकेशन करना होगा दोस्तों आपको। तो यहाँ पर सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों यहाँ पर एक ओटीपी भेजा जाएगा जो वोटर रजिस्टर मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर भी ऊपर शो होगा दोस्तों आपको। तो यहाँ पर एंटर ओटीपी में ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई कर लेना है।
देखो ओटीपी वेरीफाई हो चुका है। अभी डाउनलोड ई इपिक वाले ऑप्शन पर सीधा क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हो आपका Voter Id Card है वो पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड हो जाएगा और कुछ इस तरीके से आप अपने Voter Id Card को पा सकते हो। दोस्तों पीडीएफ यहाँ पर आपको मिल जाएगा, यहाँ पर आपकी सारी डिटेल्स होगी दोस्तों। तो इस Voter Id Card को अब आप प्रिंट भी करवा सकते हो, किसी भी प्रिंट शॉप पर जाकर आप Pvc कार्ड में इसका प्रिंट भी करवा सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आप पता कर सकते हो कि आपका Voter Id Card कहाँ तक पहुँचा है। अगर आपका Voter Id Card जनरेट हो चुका है दोस्तों तो आप इनका प्रिंट भी आसानी से निकाल सकते हो और अपना पीडीएफ भी आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching.